Now the next part of the story. In 15th century Antwerp, Antwerp is a very very famous place. किसी ज़माने में एंटवर्प जो होता था, खासकर पश्चिमी यूरोप में, पंद्रहवीं शताब्दी में दुनिया के सबसे प्रसिद्ध शहरों में था, अपने व्यापार के कारण। अंतर्राज्यीय, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री व्यापार के लिए एंटवर्प बहुत प्रसिद्ध था। पंद्रहवीं शताब्दी, in the fifteenth century Antwerp, a master blacksmith called Quinten Metsys fell in love with a painter's daughter. अब ये चाइना की बात छोड़ दीजिए, अभी तक हमने चाइना के बारे में पढ़ा, वहाँ की पेंटिंग की एक कहानी पढ़ी। अब थोड़ा यूरोप की ओर आए, जहाँ फ्लैंडर्स की बनाई हुई पेंटिंग के बारे में जिक्र है और वो पश्चिमी यूरोप की पेंटिंग का एक अच्छा प्रतिनिधित्व करती है। तो कहानी कुछ इस तरह, the story something like this, कि एक ब्लैक स्मिथ था, लोहार। लोहार को बोलते हैं ब्लैक स्मिथ, जो लोहे का काम करते हैं, और उसका नाम था Quinten Metsys. A master blacksmith called Quinten Metsy fell in love with a painter's daughter. ये लोहार जो था वो एक पेंटर की लड़की से प्यार करने लगा। टू लव मतलब प्यार करना, टू फॉल इन लव मतलब भी प्यार करना। To fall in love, fall मतलब गिरना, और यहाँ पर देखिए फॉल इन लव, तो वहाँ से बना fall, fell, fallen. Past tense is fell and third part is past participle is fallen. So he fell in love, उससे प्यार करने लगा। प्यार किया नहीं, प्यार करने लगा। प्यार करने लगना को बोलते हैं टू फॉल इन लव, और प्यार करना मतलब होता है टू लव। देखिए कितना अंतर हो जाता। I have fallen in love with my books, मैं अपनी किताबों से प्यार करने लगा हूँ। And I love my books, मैं किताबों से प्यार करता हूँ। करता हूँ, करने लगा हूँ, दोनों में अंतर है। इस अंतर को यहाँ समझिए। So I fell in love with painter's daughter, the, the blacksmith. The father would not accept a son-in-law in such a profession. जो पेंटर थे, जिनकी लड़की से लोहार को प्यार हो गया था, उस लड़की के पिताजी ऐसे दामाद को स्वीकार नहीं कर रहे थे जिसका प्रोफेशन लोहार का था।
और जिनका खुद का प्रोफेशन पेंटिंग का था। टू एक्सेप्ट मतलब स्वीकार करना, सन इन लॉ मतलब दामाद, प्रोफेशन मतलब धंधा। He would not accept. पिताजी को स्वीकार नहीं था ऐसा संबंध कि एक लोहार मेरी लड़की से शादी करे, मेरी लड़की से प्यार करे और शादी करे। मेरा तो पेंटिंग का प्रोफेशन है। So Quentin sneaked into the partners, into the painter's studio. To sneak into, to sneak into मतलब जगह बनाकर घुस जाना। चूहा कैसे घुसता है? स्नीक करता है। स्नेक कैसे घुसता है? स्नीक करता है, जगह बना के घुसता है। पंद्रह लोग बैठे हैं और एक सोलहवां व्यक्ति वहाँ आके धीरे से घुस जाता है और शामिल हो जाता है ग्रुप में। तो the man sneaked into the group, S N E A K, to sneak into मतलब धीरे से घुस जाना, रेंगते हुए चले जाना। सो, यहाँ क्या होता है? That lohar, that blacksmith sneaked into the painter's studio. Studio means the room where painter does his painting. And what did he do? And painted a fly on his latest panel. Panel मतलब एक पेंटिंग का एक टुकड़ा था जहां उसने जो पेंट करते हैं, आ, वो एक बोर्ड रहता है, उसको पेनल बोलते हैं। उस बोर्ड में उसने एक फ्लाई बना दिया, मक्खी बना दी। And painted a fly on the panel, latest panel, सबसे लेटेस्ट पेंटिंग जो बना रहा था और बोर्ड में वो पेंटिंग लगी थी, पूरी नहीं हुई थी, उसमें उसने एक जगह एक मक्खी बना दी, बड़ी मक्खी। And that painting was done, that fly was made with such delicate realism that the master tried to swat it away before he realized what had happened. Beautiful. इतनी सुंदर पेंटिंग थी कि वो डेलिकेट रियलिज्म थी। रियल मतलब वास्तव, मैंने शुरू में बताया। चाइना की जो कहानियां पढ़ी थी, चाइना की जो पेंटिंग थी, वो सब काल्पनिक थी, इल्यूजन थी, कल्पना की उड़ान थी, भ्रम था। चाइना की कहानी में जो भी आपने सुना वो सब भ्रम था कि ऐसा हो रहा है, दरवाज़ा खुला, उसके बाद पेंटर अंदर गया और इससे पहले वो अंदर जाता दरवाज़ा बंद हो गया। ये सब कल्पना है, पेंटिंग गायब भी हो गई। लेकिन यहाँ की जो पेंटिंग है वो रियल है, वास्तविक है। डेलिकेट रियलिज्म मतलब बहुत बारीकी से बनाई गई पेंटिंग। मक्खी जो है वो बिल्कुल वास्तव में मक्खी दिख रही थी और इतनी रियल लग रही थी कि जो पेंटर है उसने उसको मक्खी मारने का जो स्वैट होता है बैडमिंटन रैकेट जैसा, उससे उससे मारने की कोशिश की। और फिर उसने समझा, he realise what had happened. With the delicate realism that master tried to swat it away, उससे ऐसा करके किसी चीज से उसको भगाने की कोशिश किया, क्योंकि उसको लग रहा था ये तो मक्खी है, बिल्कुल वास्तविक मक्खी जैसी दिख रही थी। Swat it away, to swat it मतलब भगाने की कोशिश, before he realise what had happened, कि क्या हो गया, इससे पहले वो समझ पाता ये क्या हो गया है, उसने उसको मारा। और फिर उसको समझ में आया कि अरे ये तो पेंटिंग है। Quinton was immediately admitted as an apprentice. और फिर उसके बाद पेंटर को समझ में आया कि ये जो पेंटिंग बनाई है ये उस लोहार ने बनाई है। लोहार ने, जिसने पेंटिंग कभी नहीं सीखी थी, जिंदगी में कभी पेंटिंग नहीं जानता था, लेकिन जब कला बनाने की बात आई तो उसमें अपने आप, अपने खुद के दिमाग लगाकर बहुत अच्छी पेंटिंग बनाई थी। उसने इसकी पेंटिंग को देखने के बाद, फ्लाई की पेंटिंग को देखने के बाद, उस लड़के को अपने यहाँ प्रशिक्षु बना लिया। अर्थात अप्रेंटिस मतलब प्रशिक्षु, ट्रेनिंग में रख लिया, ट्रेनिंग देने के लिए। जब तक ट्रेनिंग नहीं थी तब भी देखिए कितनी बढ़िया मक्खी बनाया था, और अब ट्रेनिंग देने के लिए उसने उसको बुला लिया। Quinton was immediately admitted as an apprentice into his studio. He married his beloved and went on to become one of the most famous painters of his age. ये जो लोहार था उसकी फिर शादी हो गई पेंटर की बेटी से, और उसके बाद ये जो पेंटर है वो दुनिया के सबसे ख्यातनामा पेंटर्स में गिना जाने लगा। One of the most famous painters of his age, अपनी समय का, अपने समय का बहुत शानदार, बहुत नामी पेंटर बना। These two stories illustrate what each form of art is trying to achieve. Illustrate मतलब प्रदर्शित करती हैं, दिखाती हैं। These two stories show, to illustrate मतलब to show. These two stories illustrate what each form of art is trying to achieve. To achieve मतलब पाना, फॉर्म मतलब प्रकार, आर्ट मतलब कला, पेंटिंग। ये जो दो अलग-अलग कलाएँ हमने पढ़ी, Chinese art and Western European art, ये क्या पाने की कोशिश कर रही हैं, इस कहानी से दिख जाता है। These two stories, one story of Daoji and the other story of this blacksmith, ये इनकी कहानियों से आप समझ जाएंगे कि ये क्या बताना चाह रही हैं। Number one, a perfect illusionistic likeness in Europe. A perfect illusionistic likeness in Europe. Europe में कल्पनातीत, कल्पना के समान भ्रम पैदा करती हुई painting. The essence of inner life and spirit of Asia. Essence मतलब निचोड़, एसेंस मतलब निचोड़, इनर लाइफ मतलब अंदर की कहानी, अंदर की बात, inner life. The essence of inner life and spirit in Asia. Asia की लोगों के जो अंदर की जो आत्मा की जो बात है, स्पिरिट की जो बात है, वो और इल्यूजनिस्टिक लाइकनेस इन यूरोप, ये ये कहानी से इससे पता लगता है। दो बातें पता लगती हैं। It's a very important line. A perfect illusionistic likeness in Europe, comma, the essence of inner life and spirit in Asia. दूसरी स्टोरी क्या बताती है? निष्कर, निचोड़, एशिया के लोगों की आत्मा की कहानी, आत्मा का बारे में, इनर लाइफ के बारे में। और दूसरी पेंटिंग क्या बताती है? एक illusionistic likeness. In the Chinese story, the emperor commissions a painting. In the Chinese story, the emperor commissions a painting and appreciates its outer appearance. Outer मतलब बाहर का, अपीयरेंस मतलब दृश्य जो दिखाई दे रहा हो। बाहर जो दिखाई देता है उस पर राजा बहुत खुश हो जाता है। चाइनीज स्टोरी में आपने यही सुना, टू अप्रिशिएट मतलब प्रशंसा करना, खुश होना। तो वो किसको देख के खुश होता है? पेंटिंग को बाहर से देख के खुश हो जाता है। But the artist, the master Daoji, reveals to him the true meaning of his work. लेकिन दाऊजी जो है, रिवील मैंने आपको बताया, दिखाना, बताना, किसी गूढ़ चीज को खोलना, उसके अर्थ को बताना, गूढ़ चीज को।
तो लेकिन सच्चाई में the artist reveals to him the true meaning. इस पेंटिंग का सच्चा मीनिंग बताता है आर्टिस्ट, पेंटर। राजा जो है वो बाहर के दृश्य से ही बड़ा प्रसन्न हो गया था, LANDSCAPE देख के, mountains, hills, men walking on the pagdandi, river, trees and what not. He became very happy. But master said no no no, there something within. इसके अंदर भी कुछ है। अंदर मतलब पेंटिंग की गहराई पे जाओ थोड़ा। And he tells him the true meaning, और उसका वास्तविक मीनिंग बताता है इस पेंटिंग का। The emperor may rule over the territory he has conquered. To conquer मतलब विजय पाना, पराजित करके विजय पाना। एम, वो बोलता है the emperor may rule over the territory he has conquered. Territory मतलब क्षेत्र। राजा जो है वो जिस क्षेत्र को जीता है उस पर रूल कर सकता है, उस पर शासन कर सकता है। But only the artist knows the way within. लेकिन अंदर जाने का रास्ता केवल कलाकार जानता है। This is the very key line of this particular paragraph. The emperor may rule the territory he has conquered, but only the artist knows the way within. Way माने रास्ता, अंदर जाने का रास्ता तो केवल कलाकार ही जानता है। आप तो महाराज केवल बाहरी दुनिया पर शासन कर सकते हो, केवल रूल कर सकते हो, लेकिन उसकी गहराई में तो हम ही जा सकते हैं, कलाकार ही जा सकता है, कलाकार ही समझता है। आपको याद आ रही वो कहानी जब कलाकार अंदर गया और दरवाज़ा बंद हो गया और पूरी पेंटिंग गायब हो गई। इस बात को लेकर दाऊ जी कुछ कहते हैं। Let me know the way, he says, मैं रास्ता दिखाऊंगा। बहुत सटीक लाइन है, मैं रास्ता दिखाऊंगा, यानी कलाकार रास्ता दिखाता है राजा को। जीवन का रास्ता समझ लीजिए, जीवन का दर्शन। राजा को कहता है कि आप बाहर शासन कर सकते हो, राजा हो गए इतने बड़े क्षेत्र के, लेकिन जो जीवन के मीनिंग है, जीवन का असली अर्थ है, वो तो मैं ही बता सकता हूं, मैं कलाकार बता सकता हूं। और उसने कहा था ना, let me show the way and the mysterious work of the universe. मैं आपको रास्ता दिखाता हूं, और मिस्टीरियस मतलब अजीबो गरीब, अजूबा, मिस्ट्री मतलब अजूबा, और मिस्टीरियस मतलब अजीबो गरीब। अजीबो गरीब जो दुनिया है, यूनिवर्स मतलब ब्रह्मांड, ब्रह्मांड की जो अजीबो गरीब बातें हैं उसको तो मैं ही बता सकता हूं। Let me, let me show the way, मैं आपको रास्ता दिखाता हूं।
The painting is gone but the artist has reached the goal. Painting तो चली गई, वो भी उड़ के चली गई, पेंटर भी गायब हो गया, लेकिन जो कलाकार है, आर्टिस्ट है, उसने अपना लक्ष्य प्राप्त कर लिया। राजा को ये कहकर कि मैं आपको रास्ता दिखाता हूँ। राजा जब बड़ा खुश था, प्रफुल्लित था उस शानदार पेंटिंग को देख के, तब उसने राजा को कहा था कि मैं रास्ता दिखाता हूँ और उसके बाद गायब हो गया। पेंटिंग तो चली गई, लेकिन एक बहुत बड़ा मैसेज छोड़ गया, बहुत बड़ा लक्ष्य प्राप्त कर लिया। और वो क्या था? Beyond any material appearance. Material मतलब भौतिक। ये जो LANDSCAPE की जो पेंटिंग आप देख रहे हो, इसमें जो भौतिक चीजें दिख रही हैं, इसके बाद की दुनिया के लिए रास्ता तो मैं ही दिखा सकता हूं। Beyond any material appearance. कलाकार की महत्ता कितनी है आप समझ सकते हैं। बड़े-बड़े सम्राट उसके सामने छोटे हैं। कलाकार ही रास्ता दिखा रहा है यहाँ पर। This is about Chinese story, a classical Chinese landscape. Now the writer says, Nathalie says कि जो चाइनीज परंपरागत जो LANDSCAPE पेंटिंग होती है, is not mean to reproduce an actual view. आप ये चाइनीज पेंटिंग को देखिए, इसमें एक्चुअल व्यू नहीं दिखेगा। Not mean to mean मतलब उद्देश्य होना। इस पेंटिंग का जो चाइनीज, जो परंपरागत चाइनीज पेंटिंग है, उनका उद्देश्य किसी चीज को यथावत उतार देना नहीं होता। That is what the writer Nathalie is trying to tell. इस कहानी के बाद अब नथाली कह रही हैं कि मित्रों समझिए कि चाइनीज पेंटिंग जो होती हैं वो वास्तविकता को नहीं उतारती, वो यथावत जैसे का तैसा एक्चुअल व्यू को कॉपी नहीं करती, जैसा कि वेस्टर्न पेंटिंग करती है। वेस्टर्न पेंटिंग में आपको मैंने बताया कि जैसा दृश्य था वैसा ही सामने। As would a western figurative painting. Figurative painting मतलब जिसमें फिगर्स हो, बड़े क्लियर स्पष्ट। एक मक्खी बनी हुई थी, भले ही कितनी वास्तविक क्यों ना हो, लेकिन वास्तविक को उतार देने का काम पश्चिमी जगत की पेंटिंग करती हैं। और जो चाइनीज पेंटिंग है वो इमेजिनेशन, कल्पना की उड़ान में ले जाती हैं, गहराई में ले जाती हैं। ऊपर जो दिखाई दे रहा है, पश्चिमी जगत ऊपर जो दिखता है उसमें खुश है, पर चाइनीज़ फिलॉसफी, चीन का दर्शन ऊपर के दृश्य से मोहित नहीं होता, वो और अंदर जाता है, गूढ़ में जाता है। Figurative painting, figures, painting with figures. Whereas the European painter wants you to borrow his eyes and look at a particular landscape exactly he saw it. Whereas, जबकि, whereas मतलब जबकि। अब देखिए पूरे सेंटेंस को पढ़िए। Classical Chinese landscape is not mean to reproduce the actual view as would a western figurative painting. Whereas the European painter wants you to borrow his eyes, borrow करना मतलब उधारी लेना, and look at a particular landscape exactly as he saw it. पश्चिमी पेंटर ऐसी पेंटिंग करता है मानो वो चाहता है कि वो बिल्कुल यथावत वैसा का वैसा बना देता है, और बनाते के बाद वो चाहता है कि जो भी इसको पेंटिंग को देखे वो उसी नज़रिए से देखे जिस नज़रिए से मैं इस पेंटिंग को देख रहा हूँ। पश्चिमी जगत की पेंटिंग में खासियत ये है कि उसमें कलाकार जैसा देखता है वो चाहता है और वो बनाता है ऐसी पेंटिंग कि बाकी लोग भी वैसा ही देखें, अर्थात सबका नज़रिया एक हो, अर्थात सबकी आँखें एक जैसा देखें। एक तरीके से बोरो कर लिया हो, मानो हमने उधार ले लिया हो कलाकार की आँख को, पेंटर की आँख को, मानो हम सब लोग उधारी में ले लेते हैं और उसके नज़रिए से देखते हैं। ये नज़रिए से देखने, उसी नज़रिए से देखने का जो तरीका है वो पश्चिमी पेंटिंग में है। While he borrows his eyes and look at a particular landscape exactly itself from a specific angle. एक खास नज़रिए से देखें, एक खास तरीके से देखने की वो अपेक्षा करता है। और इसके विपरीत Chinese painter, the Chinese painter does not choose a single view point. Chinese painting को आप देखेंगे तो वो एक उसमें नज़रिया नहीं रहता, हर देखने वाला उस पेंटिंग को अपने अपने नज़रिए से उसको देखता है। अर्थात लोगों की अलग-अलग सोच रहती उसी पेंटिंग को लेकर। चाइनीज पेंटिंग जो है वो थोड़ी ब्लर रहती है, उतनी स्पष्ट नहीं रहती। चाइनीज पेंटिंग में कल्पना की उड़ान की बहुत गुंजाइश रहती है।
चाइनीज पेंटिंग बनाम यूरोपियन पेंटिंग का ये बहुत अच्छा पैमाना है। चाइनीज पेंटिंग बनाम यूरोपियन पेंटिंग को समझने का ये बहुत अच्छा पैमाना है कि पश्चिमी जगत की पेंटिंग को हम सब एक ही नज़रिए से देखते हैं। We see through the same eye as if we have borrowed the eye of the painter. While in a Chinese painting, we are in different world, different people will see in different ways, into the realm of ideas, different, different thoughts. Uh, Western paintings are figurative, very clear picture, realistic, वास्तविक, while Chinese painting are blur, little dull, giving you the scope to imagine. And imagine, imagination has no end. Secondly, Chinese paintings speak of inner strength. They don't speak of the world that as it looks, बल्कि they speak of the world inside, beyond the world. Beyond this physical world, the Chinese painting talk about spiritual world. They talk more of spirit, आत्मा की बातें, जीवन दर्शन की बातें, <coughs> गहराई की बातें, गूढ़ अर्थों को समझने की बातें। While Western paintings, they talk about physical world, something that looks outside, outwardly. मक्खी बाहर से बड़ी अच्छी दिख रही है, बहुत अच्छी पेंटिंग है, रियल है, <coughs> लेकिन उसके आगे कुछ नहीं, गूढ़ता नहीं है। Chinese painter does not borrow. Chinese paintings are such that you don't have to borrow the eye of the painter. His landscape is not a real one, and you can enter it from any point. Chinese painting का जो LANDSCAPE है, कहीं से भी घुस सकते हो, क्योंकि वो रियल नहीं है, इमेजिनरी है। You can travel any way, you can travel, go on traveling. The artist creates a path for your eye to travel in it. एक रास्ता बना देता है। पाथ मतलब रास्ता, क्रिएट मतलब बनाना। The artist creates a path for your eye to travel up and down.
आपके लिए एक मार्ग बना देता है, एक रास्ता दिखा देता है बस। अब उसके बाद अंदर आप जाएँ तो अपनी सोच के आधार पर सोचें और फिर वापस भी आने का रास्ता दिखाता है। He tells you the way up and down and then back in a leisurely movement. Leisurely मतलब आराम से, बड़े आराम से। लेजर टाइम मतलब आराम का समय। Please do not call me between 3 P M and 5 P M as that is my leisure time. ये मेरे आराम का समय रहता है तीन से पाँच का, इसलिए कृपया इस समय मुझे फ़ोन ना करें। L E I S U R E, leisure time. So leisurely walking, leisurely movement. This is even more true in the case of horizontal scroll, in which the action of slowly opening one section of the painting, then rolling it up to move on to the other, adds a dimension of time which is unknown in any other form of painting. Rather long sentence है, बहुत लंबा वाक्य है, पर यह वाक्य से आपको दूसरी एक और भिन्नता पता लगती है चाइनीज पेंटिंग और वेस्टर्न पेंटिंग में। चाइनीज पेंटिंग में उसकी खासियत आपको बता दिया कि आप कहीं से भी घुस जाएं, कहीं से भी देखें, अलग-अलग दिखेगा। सबके अपने अपने तरीके होंगे, कोई कुछ इमेजिन करेगा, कोई कुछ इमेजिन करेगा। लेकिन एक और खासियत है, यदि उसको आप हॉरिजॉन्टल देखें, हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल करें, स्क्रॉल करना मतलब आप समझते हैं हटाना, हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल करें तो कुछ और बात होती है। In which action of slowly opening one section, जब आप ऐसा करके स्क्रॉल करके खोलते हैं तो पेंटिंग का एक हिस्सा दिखाई देगा, फिर उसके बाद और खोलें तो पेंटिंग का दूसरा हिस्सा दिखाई देगा। Opening one section then rolling it up to the other section, उसके बाद दूसरा हिस्सा दिखाई देगा। और परिणाम क्या होता है? It adds a dimension of time. समय भी अब इसमें जुड़ जाता है। समय का डायमेंशन मतलब समय के बारे में भी इसमें एक तरीके से अनुभूति होती है। Dimension of time which is unknown in any other form of painting. काल भी गुजरता नजर आता है। चाइनीज पेंटिंग की एक खासियत है कि जैसे जैसे आप उसको हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल को रोल करेंगे, हटाएंगे, एक सेक्शन देखेंगे, दूसरे सेक्शन में जाएंगे तो आपको लगेगा दूसरे समय की पेंटिंग है, तीसरे सेक्शन में जाएंगे तो लगेगा तीसरे समय की पेंटिंग है। सो इस प्रकार टाइम का भी सेंस इसमें है। Another dimension of time is also added in Chinese painting which is not there in any other form of painting.
तीसरी खासियत, चौथी खासियत बल्कि इस पेंटिंग की, it also require the active participation of viewer who decides at what place he will travel through the painting. Chinese painting में व्यूअर जो है, जो देख रहा है, दर्शक जो है, जो पेंटिंग देख रहा है, व्यूअर मतलब दर्शक, देखने वाला, उसका पूरा इन्वॉल्वमेंट जरूरी है। पूरी तरह उस पेंटिंग में रम जाना जरूरी है, तभी उसका मजा है। ऐसी स्थिति में क्या होगा, वो खुद तय करता है कि कहाँ से वो यात्रा करे तो उस पेंटिंग के अंदर, कहाँ से कहाँ जाए, कहाँ से निकले, कब ऊपर चढ़े पहाड़ में, कब नीचे उतरे। A who decide at what place he will travel through the painting, कहाँ से वो पेंटिंग में अपने को जोड़ेगा और घुसता चला जाएगा। A participation which is physical as well as mental. और ये पेंटिंग में व्यूअर या दर्शकों का जो जुड़ना है पेंटिंग के साथ, वो बहुत एक्टिव होना चाहिए, पूरी तरह से उसमें रम जाना चाहिए। और ये रम जाना केवल, ये रमना जो है, ये केवल फिजिकल नहीं, शारीरिक रूप से रमना नहीं, बल्कि मानसिक रूप से भी। दिल और दिमाग दोनों से अपने को पेंटिंग से जोड़ लेना, ये चाइनीज पेंटिंग की खासियत है। Both physical as well as mental. He has to feel himself connected with the painting. He has to travel through the paths in mind. He may not physically travel in the painting, but in the mind he can imagine that he is traveling from here to left side and then going up, and then he happened to see few men walking around. He also watched rivers flowing down, and he also heard the sound of the birds and whatnot. All this imagination needs full involvement of people, the viewer, in the painting. Total commitment. He must be totally focused. The Chinese painter does not want you to borrow his eyes. पांचवी विशेषता कि जो चाइनीज पेंटर है उस वह नहीं चाहता कि उसी के नजरिए से दूसरे लोग देखें। चाइनीज पेंटर ने पेंटिंग बना ली अपने नजरिए से। अब जो दूसरे लोग देखते हैं पेंटिंग, ये अपने अपने नज़रिए से सोचें वो पेंटिंग में क्या बनाया, क्यों बनाया, कैसे बनाया, और इस प्रकार कल्पना की उड़ान में जाएं, गहराई में जाएं, जीवन की गहराई में सोचते हुए जीवन का अर्थ देखने की कोशिश करें। तो जैसे पश्चिमी जगत की पेंटिंग में पेंटर के नज़रिए से सबको देखना ज़रूरी है और इसलिए painters eyes are borrowed by viewers in western painting. In Chinese painting the painter does not want, he does not want that the spectators, the viewers borrow his eyes. To borrow eyes मतलब आंख उधार लेना, आंख उधार लेना मतलब वही नजरिया रखना ना। पश्चिमी जगत की पेंटिंग के जैसा चाइनीज पेंटिंग वही नजरिया नहीं चाहता, वो अलग-अलग चाहता है। The Chinese painter does not want you to borrow his eyes, he wants you to enter his mind. This is the difference. Chinese painter चाहता है कि इस पेंटिंग की गहराई में जाते हुए वे पेंटर के दिमाग में जाएं, पेंटर की आंखों से न देखें। He wants you to enter his mind. वो चाहता है पेंटर क्या सोच रहा होगा, क्या सोच के उसने ये दृश्य बनाया होगा, इसके बारे में सोचें। कौन? देखने वाले, दर्शक, spectators, viewers. The landscape is an inner one. जो LANDSCAPE है वो एक अंदरूनी है, a spiritual and conceptual space. ये एक आध्यात्मिक और सोचनी स्पेस है। LANDSCAPE में जो जगहें दिखाई दे रही हैं वो खाली स्थान नहीं है, वो रिक्त स्थान नहीं है, उसका भी कुछ कंसेप्चुअल स्पेस है, स्पिरिचुअल स्पेस है, आध्यात्मिक और कंसेप्चुअल जो स्थान है वो उसमें दिखाई देता है। The landscape is an inner one, अंदर का एक गहराई में जाता है। The concept is expressed as Shanshui, literally mountain, water, which used together represent the word landscape. आपको याद होगा मैंने शुरू में आपको बताया था शानशुई क्या है। दो शब्दों का मिश्रण है, एक का अर्थ है माउंटेन, दूसरे का अर्थ है वाटर। एक है मेल, दूसरे है फीमेल। एक में है मेल क्वालिटीज, दूसरे में है फीमेल क्वालिटीज। ये जो आधार है इस पेंटिंग का आधार है। इस कॉन्सेप्ट को जिसका मैंने अभी तक जिक्र किया पांच बिंदुओं में, चाइनीज पेंटिंग कैसी होती है, क्या मायने हैं, क्या उसकी खासियत है, इसको कहते हैं Shanshui. S H A N S H U I. It literally means mountain water. उसका अर्थ होता है, शानशुई का अर्थ होता है mountain water, which Together represent the word landscape. और माउंटेन वाटर से मिलकर ही क्या बनता है? LANDSCAPE. जो भी आप देख रहे हैं संरचना, सतही संरचना इस पेंटिंग में या अपने सामने, अपने आसपास, सतही संरचना कुछ नहीं है बल्कि LANDSCAPE है। इन दोनों को मिलाकर LANDSCAPE बनता है और इस तरीके से हम कह सकते हैं कि वाटर और mountain, they together represent the word landscape. Now, uh, more than two, uh, this thing of the image, these represent two complementary poles. ये केवल दो चीजें नहीं, कॉम्प्लीमेंट्री मतलब क्या होता है? एक दूसरे के पूरक, एक दूसरे के पूरक, उसे कहते हैं कॉम्प्लीमेंट्री, एक दूसरे पर निर्भर और पूरक। So these words, mountain and water, they are not only two words, but they are two complementary poles. Poles मतलब ध्रुव। ऐसे दो ध्रुव हैं जो एक दूसरे के पूरक हैं। More than just two segments of an image. किसी एक पिक्चर के, किसी एक इमेज के, किसी एक पेंटिंग के केवल दो हिस्से नहीं हैं जिसमें माउंटेन है और जिसमें रिवर है, उससे इसका ज-, कहीं ज़्यादा मीनिंग है। More than two words, more than two segments. Segment मतलब part. They represent complementary poles, एक दूसरे के पूरक हैं। यहाँ मैं आपका ध्यान एक और शब्द पर ले जाना चाहूँगा। सी द स्पेलिंग कॉम्प्लीमेंट्री, और इसका अर्थ मैंने बताया पूरक। And another word complimentary, P L I. दोनों की स्पेलिंग में अंतर देखिए, पहले में पी एल ई और दूसरे में P L I. Complimentary P L I मतलब किसी को किसी की प्रशंसा करना। कॉम्प्लीमेंट मतलब प्रशंसा। आपके अच्छे व्यवहार के लिए प्रिंसिपल ने आपको कॉम्प्लीमेंट किया। यहां पर स्पेलिंग क्या होगी? C O M P L I, जिसका अर्थ होता है किसी की प्रशंसा करना, किसी के बारे में अच्छा बोलना। और कॉम्प्लीमेंट्री यानी C O M P L E में कॉम्प्लीमेंट्री का अर्थ क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट्री का अर्थ होता है वहां पर पूरक, एक दूसरे पर निर्भर होना। They are complementary words, mountain and water, जिससे LANDSCAPE बनता है। एक LANDSCAPE क्या है आखिर? पानी, जल और मिट्टी का मिश्रण ही तो है। मिट्टी के विभिन्न आकार दिखाई देते हैं, मैदान के रूप में, पहाड़ियों के रूप में, माउंटेन के रूप में, और झरना पानी के रूप में, नदी के रूप में, एक तालाब के रूप में, यही दो तो हैं। Reflecting the Taoist view of universe. ये जो दो चीजें जो हैं, रिफ्लेक्ट करना मतलब दिखाई देना, प्रतिबिंबित करना। रिफ्लेक्ट करती हैं मतलब दिखाती हैं। यूनिवर्स मतलब ब्रह्मांड। ब्रह्मांड का जो दा, दाऊजी का जो नजरिया था, दाऊजी कौन? फेमस पेंटर, चाइनीज पेंटर, जिसकी कहानी शुरू में सुन चुके हैं। दुनिया के प्रति जैसा, ब्रह्मांड के प्रति जैसा नजरिया था, उस नजरिए को दिखाती है LANDSCAPE. LANDSCAPE के माध्यम से दाऊजी अपना नजरिया बता रहा है। ब्रह्मांड के प्रति उसका जो रवैया है, नजरिया है, वो दिखाई दे रहा है। ब्रह्मांड के प्रति वो कैसा सोचता है वह दिखता है। और क्या सोचता है? ब्रह्मांड जो है वह किससे बना है? माउंटेन से और वाटर से। Complementary view, reflecting the Taoist view of universe. The mountain is yang. You remember I told you right at the beginning? Yang is the mountain, reaching virtually towards heaven. पहाड़ जो है, रीच मतलब पहुंचना, वर्च, वर्टिकली मतलब ऊपर, वर्टिकल, और हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल मतलब समानांतर, और वर्टिकल मतलब सीधा ऊपर, 90 डिग्री पर। रीचिंग वर्टिकली टुवर्ड्स हेवन, स्वर्ग की ओर जाता हुआ, yang mountain. At the same time warm the dry in the sun while water is yin, horizontal. पानी जो है वो हॉरिजॉन्टल बहता है, माउंटेन जो है वो वर्टिकल जाता है। सो दिस इज हाउ, देखिए कैसे एक पेंटिंग के माध्यम से कलाकार की सोच कैसी है, कलाकार का नजरिया कैसा। और वो सम्राट, वो तो केवल ऊपर के दृश्य को देख के खुश हो गया था। तब दाऊ जी इसको समझाते हैं कि मेरे साथ अंदर चलिए, थोड़ा गहराई में जाइए, मैं आपको और इस पेंटिंग की गूढ़ता बताता हूँ। और ऐसा कहते हुए घुसता और गायब हो जाता है। So coming back to this story again and representing this horizontal, representing the earth, the fluid, fluid मतलब बहता हुआ, मॉइस्ट नमी, एंड कूल शांत। और mountain is roaring, mountain is yang, reaching vertically towards heaven, unstable, warm and dry in the sun.
मेल कैरेक्टर्स हैं ये, मेल कैरेक्टरिस्टिक, पुरुषों की जो विशेषताएँ होती हैं वो इस माउंटेन के माध्यम से पेंटर ने बताने की कोशिश की है। अनस्टेबल है, वार्म गर्म है और सूखापन है, शुष्क है, ड्राई इन द सन, जबकि पानी जो है, पानी तरल है, पानी बहता रहता है, फ्लूइड स्टेट में, बहने के स्टेट में रहता है, उसमें नमी रहती है और शांत रहता है। The interaction of these two feminine and masculine aspect is very very important to understand. इन दोनों के बीच का जो संबंध है उसको समझना बहुत ज़रूरी है। और इस पेंटिंग में यही दर्शन, यही विचार, यही की या आ, सोच की गूढ़ता पर बारंबार प्रकाश डाला गया है। This is what is that story about. So now we come to another part of it, further meaning of this painting. One is horizontal, mountain. River is water is vertical. Um, one is uh, uh, mountain is vertical. Water is horizontal. They show different aspects. ये दोनों अलग-अलग विशेषताओं के प्रतीक हैं। माउंटेन जो प्रतीक हो गया वह एक्टिव, मैस्कुलिन, उसका प्रतीक है, और जो नदी है, वाटर है, वाटर फेमिनिन, कूलनेस का प्रतीक है, पैसिवनेस का प्रतीक है। So with this now we come to the last part of the story. Before we move to another characteristic, and that is called out of the box. Art brut जो शब्द हमने शुरू में पढ़ा, जिसका अर्थ था आउट ऑफ द बॉक्स, उस आउट ऑफ द बॉक्स का किससे संबंध है इसको हम आखिरी में पढ़ेंगे। लेकिन इससे पहले हम एक बार थोड़ा सा इस कहानी के दर्शन को संक्षिप्त में और समझ लें।